Hello and welcome you all to Beat the Street. आज बात करने वाले हैं फिर से Reliance Future Group और Amazon के बारे में। जी हाँ, दिल्ली हाई कोर्ट में इसका केस चल रहा है और लगातार अपडेट्स आ रही है और सबसे पहले वीडियो बना रहे हैं आपके लिए। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आज सबमिशन था गोपाल सुब्रमण्यम के द्वारा, जो कि एक सीनियर एडवोकेट है और Amazon की तरफ से उन्हें यहाँ पर पेश करने बुलाया गया था। तो दिल्ली हाई कोर्ट में आज उन्होंने सबसे पहले सबमिशन किया। उसमें उन्होंने बताया दैट उन्होंने जो सबमिशन किया उन्होंने उसमें उन्होंने इनकी तरफ से उन्हें बोलना था, Amazon की तरफ से उन्हें बोलना था। और Amazon की तरफ से उन्होंने बोलते हुए सबसे पहले उनका जो स्टेटमेंट था वो था कि we have intimated arbitration before S I A C, मतलब सिंगापुर आर्बिट्रेशन कोर्ट। तो आपको पहले स्टेटस बता देते हैं कि पूरा जो केस का स्टेटस है वो कहाँ तक पहुँच चुका है। तो हमारी जो पहले की प्रीवियस videos है आप जाके वो उनको चेक कर सकते हो, जिसमें हमने पूरा डिटेल में डिस्कशन किया है। बट अगर आपको ब्रीफ बताएं तो सबसे पहले साल्वे और डेरियस खम्बाटा जो कि सीनियर एडवोकेट हैं Future Retail और RELIANCE के, उनका मानना है और उन्होंने जिस तरीके से बताया उस तरीके से उनका स्टेटमेंट था कि जो Future Retail और RELIANCE के बीच में जो डील हो रही थी उसको जानबूझकर रोकने के लिए Amazon ने इस तरीके का अड़ंगा अपनाया है और बीच में घुसा है, क्योंकि उनकी जो डील का जो अमाउंट है वो करीबन पच्चीस सत्ताईस हज़ार पच्चीस हज़ार करोड़ के लमसम है, जबकि इनका जो इन्वेस्टमेंट है वो करीबन चौदह सौ करोड़ है। और वो चाहते हैं कि हम आपको चौदह सौ करोड़ रुपए दे देते हैं, उसके साथ इंटरेस्ट भी देने को तैयार हैं इन्वेस्टमेंट पे, but still Amazon don't want to do this this whole thing. और उनका मानना ये है कि हम इसको आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं और हम आगे इस केस को लड़ना चाहते हैं, और जानबूझ के वो चौदह सौ करोड़ रुपए का यूज़ कर रही है। फिर उनका दूसरा जो स्टेटमेंट था वो था कि एस I A C का जो ऑर्डर है सिंगापुर आर्बिट्रेशन कोर्ट, अगर आप प्रीवियसली इस पूरे uh, इसको फॉलो कर रहे हैं पूरे केस को, तो आपको पता होगा कि सिंगापुर का कोर्ट का order is the conclusive order. अगर उसे बट इन्होंने बोला कि ये एक इमरजेंसी आर्बिट्रेशन है और इमरजेंसी आर्बिट्रेशन को इंडिया के जो आर्बिट्रेशन एक्ट है उसके तहत उससे एक आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल नहीं माना जा सकता और उसका जो कंक्लूजन होगा उसका Future Retail पर कोई इम्पैक्ट, Future Retail और RELIANCE की डील पर कोई इम्पैक्ट नहीं होना चाहिए। तो दूसरा स्टेटस ये था। तीसरा ये है कि जो सेबी से अप्रूवल मिल चुका है, सीसीआई से अप्रूवल मिल चुका है, तो ओनली जो अप्रूवल जो बाकी था, जो सेबी ने बोला था कि अब आपको केवल एनसीएलटी से अप्रूवल लेना है, और साथ ही साथ उन्होंने बोला था कि आपको शेयर होल्डर्स का अप्रूवल, तो दो अप्रूवल वहाँ पर पेंडिंग है। तो एनसीएलटी के लिए इन्होंने अप्रूवल के लिए इन्होंने ऑलरेडी Future Retail ने यहाँ पर अप्लाई कर दिया है। तो अब एनसीएलटी का जो अगर अप्रूवल मिल जाता है तो इंडिया में वो डील फाइनलाइज तक पहुंच सकती है। तो आज जो केस हुआ था उसमें जो Amazon का जो पक्ष था उन्होंने ये बताया कि उस डील को रोकना चाहिए, क्योंकि अगर वो डील अगर एनसीएलटी अप्रूव कर देती है तो फिर इंडिया में वो एप्लीकेबिलिटी हो जाएगी। और उन्होंने साथ ही साथ बताया कि सिंगापुर आर्बिट्रेशन एक्ट भी इंडिया में आर्बिट्रेशन, इंडिया के जो आर्बिट्रेशन एक्ट है उसमें एक स्टे, स्टेटस रखता है, और साथ ही साथ जो उसको इमरजेंसी आर्बिट्रेटर नहीं मान के वो एक आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल माना जाएगा, और आर्बिट्रेशन में उसका जो वहाँ पर जो स्टेटमेंट आएगा, वहाँ का जो कंक्लूजन आएगा, उसका जो उसका जो है, उसका जो कंक्लूजन आएगा वो इंडिया में एप्लीकेबल होगा। तो आज जो पूरे जो स्टेटमेंट्स किए गए उसको हम लाइन टू लाइन आज हम एनालिसिस करेंगे और समझेंगे कि क्या इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है RILIANCE, Amazon और फ्यूचर। जी हाँ, Future Group के शेयर होल्डर्स और RILIANCE के शेयर होल्डर्स को ये जरूर देखना चाहिए, पूरा वीडियो एंड तक देखें, डिटेल में समझें। हम धीरे धीरे आराम से आपको हर चीज़ हिंदी में अपनी भाषा में समझाएंगे। तो चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि लोगों तक इस तरह की डिटेल्ड अपडेट्स पहुंच सकें। अब आ जाते हैं हम वीडियो की आज की शुरुआत से। तो उन्होंने सबसे पहले सुब्रमण्यम ने बताया कि we have initiated arbitration before S I A C, मतलब सिंगापुर आर्बिट्रेशन कोर्ट में हमने ऑलरेडी अपना आर्बिट्रेशन फाइल कर दिया है and we are willing to enter into a purposive dialogue for the purpose of direct contact. तो हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के लिए वहाँ पर डायलॉग करने वाले हैं। तो ये तो हो गई सिंपल सी बात। इसके बाद उन्होंने बताया कि Subramaniam begins the rejoinder submission, जो, जो दिल्ली हाई कोर्ट में जो उनको सबमिशन करना था उन्होंने करते हुए बताया the Biyani are the people who drove the contract, उन्होंने ही इसे कॉन्ट्रैक्ट को आगे बढ़ाया है जो बियानी है उन्होंने। And the agreement with the F R L मतलब Future Retail was actually the agreement which was driven by the Biyani to induce us. तो जो एग्रीमेंट Future Retail लिमिटेड के साथ किया गया वो बियानी ने खुद ने हमें इंड्यूस किया था, मतलब कि Amazon को इंड्यूस किया था कि आप एग्रीमेंट करो। At the relevant time there are no multi brand retail F D I in India. उस टाइम कोई भी multi brand retail F D I India में नहीं, इन्वेस्टमेंट नहीं किया गया था। And we hoped to have a foothold, कि हम भी चाहते थे कि हम भी इस तरीके का इन्वेस्टमेंट करें ताकि इंडिया के मार्केट में हम अपना एक जगह बना सकें। तो Amazon ने इस कारण इसमें इन्वेस्टमेंट किया। एंड the Biyani को भी चलता आ, मानना था कि स्ट्रेटेजिक फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा तो उसको भी काफ़ी आने वाले टाइम में उनकी जो शेयर होल्डिंग है और आ, इस तरीके की चीज़ों में काफ़ी आने वाले टाइम में हेल्प मिलेगी। और वो साथ ही साथ अपने बिजनेस को भी बढ़ाना चाहते थे और अपनी शेयर होल्डिंग को भी मोनेटाइज करना चाहते थे जो Future Retail लिमिटेड में थी। तो सुब्रमण्यम ने इमरजेंसी अवार्ड की जो फाइंडिंग है उनको रेफर करते हुए ये बताया। अब जो बात हुई उसके उसमें आपको साफ साफ बताते हैं कि as a first step the restructured Future Coupons Private Limited to acquire shares of Future Retail Limited and this structure enabled Biyanis to attract an investor. तो उन्होंने फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड बनाई ताकि वो इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर ला सके और इसका यूज़ कर सके, अपनी जो होल्डिंग्स है उसको बेच सके और मोनेटाइज कर सके अपनी होल्डिंग्स को। तो उन्होंने इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाया और Future Retail लिमिटेड के के जो शेयर्स थे फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड में, फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड में इस तरह से रिस्ट्रक्चर किए गए कि अब फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड बन गई प्रमोटर कंपनी और Future Retail लिमिटेड उसके नीचे। तो क्योंकि हमारे को Future Retail लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट करना था, क्योंकि Amazon चाहती थी कि वो इंडिया के मार्केट में एंटर हो और मल्टी ब्रांड एफडीआई कहीं नहीं था, तो उन्होंने सोचा कि हम इस तरह की इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो बियानी ने उनको इसको लिक्रेटिव बनाने के लिए फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड बनाई ताकि आप डायरेक्ट एफआरएल में तो इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, तो उन्होंने फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट किया और उसके थ्रू उन्होंने उनका जो मेन मकसद था वो Future Retail लिमिटेड था और उन्होंने इस तरीके से इन्वेस्टमेंट किया। तो ये पूरा चीज़ मेरे हिसाब से आपके लिए क्लियर होगी। आपको कहीं पे भी कुछ भी लग रहा है, कुछ भी मिस्टेक लगती है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। और आपको कोई भी क्वेरी है इस केस से रिलेटेड तो आप हमारे प्रीवियस videos देख सकते हैं जो हमने डिटेल्ड डिस्कशन और पूरा पर्पज़ ही बताया कि जहाँ पर जिस तरीके से स्टेटमेंट, क्योंकि बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स में भी इसको गलत तरीके से पोर्ट्रे किया जा रहा है, तो आप इस पर पूरा तरह से रिलाई कर सकते हैं क्योंकि ये पूरी जो स्क्रिप्ट है वो पूरी जो वहाँ पर जो डिस्कशन होता है उससे बनाई गई है, ना कि किसी जो स्टेटमेंट्स आते हैं उसके बेसिस पर नहीं है, किसी भी हमारे किसी भी जो न्यूज़ एजेंसी के स्टेटमेंट्स नहीं है, ये प्योर स्टेटमेंट्स हैं जो वहाँ से रिसीव किए जाते हैं, तो इस पर आप पूरी तरह से रिलाई कर सकते हैं। The Biyanis together with Future Coupons Private Limited held almost fifty percent of the Future Retail Limited and Future Retail Limited acquired Future Coupons Private Limited consent in case of disposal of retail assets. तो ये जो पूरा स्टेटमेंट, पूरा ट्रांजेक्शन जो बनाया गया, Amazon's consent was necessary before FCPL could be given consent to Future Retail Limited. तो द बियानीज टुगेदर विद, तो बियानी और फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड दोनों मिलके more than fifty percent Future Retail Limited का होल्ड करते हैं। और Future Retail लिमिटेड को फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड के अगर आपको कोई भी रिटेल एसेट को डिस्पोजल ऑफ करना है तो फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड की, की आपको अप्रूवल चाहिए और Amazon का कंसेंट उसमें नेसेसरी है before FCPL could be given consent to. तो अगर आपको, क्योंकि उनके पास बियानी और एफ सी पी एल मिलके फिफ्टी परसेंट होल्ड करते हैं, बट Amazon का भी वहाँ पर एक बड़ा स्टेक है, तो उनका मानना है कि Amazon का भी कंसेंट लेना यहाँ पर ज़रूरी है। सुब्रमण्यम ने ये शेयर होल्डर एग्रीमेंट को रेफर करते हुए बताया, जिसमें पूरी पर्सन लिस्ट दी हुई है, उसमें रेस्ट्रिक्टेड पर्सन लिस्ट में यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ था। तो agreement record that this is fourteen thirty two crore was received by Future Retail Limited. What was the consideration that you would not throw away assets or deal with the restricted persons. Subramaniam refers to the finding in the emergency award. तो इमरजेंसी अवार्ड जो एस आई एस सी में जो चल रहा था उसमें जो फाइंडिंग्स जो ली गई थी उसका रेफर करते हुए बताया कि फोर्टीन थर्टी टू करोड़ जो Future Retail लिमिटेड को इनडायरेक्टली मिले थे वो future coupon future coupons private limited के थ्रू मिले थे और Amazon ने वो दिए थे। तो उनका मानना है कि अगर Future Retail लिमिटेड में कोई भी होता है, कोई भी चीज़ें चेंजेस होती है, रिटेल एसेट में चेंज होता है, तो यहाँ पर Amazon की कंसेंट होना बहुत बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा उन्होंने इमरजेंसी आर्बिट्रेटर को भी यहाँ पर कोट करते हुए बोला कि इमरजेंसी आर्बिट्रेटर भी the transcript were made available and it is admitted that but for this protection of asset this agreement would not have happened. When money was received and agreement was entered into it was all in compliance with the Indian law. जब भी एग्रीमेंट बनाया गया था उस टाइम का जो लॉ था उसके हिसाब से ये कंप्लाइंस किया गया था कि इंडियन लॉ का कोई भी यहाँ पर कम, सारा कंप्लाइंस किया गया था। उसके बाद आते हैं Future Retail लिमिटेड ने जो डिस्क्लोजर दिया था regarding Future Coupons Private Limited share holder agreement बाईस अगस्त 2019 को, तो FCPL issued a letter to Future Retail Limited and provided the list of restricted person which was identical to the list of Future Coupons Private Limited और Amazon share holder agreement. उन्होंने साफ साफ बताया कि जो 22 अगस्त 2019 को जो फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड के शेयर होल्डर एग्रीमेंट में जो साफ डिस्क्लोजर दिया गया था, same disclosure Future Retail Limited में भी दिया गया था। And the emergency arbitrator analyse the Indian law and said that you are bound. इसके अलावा एफ आर एल लिमिटेड की अगर हम बात करें, now F R L would have not been exist. Does anyone put down 1431 crore so the company is dissolved? तो उन्होंने साफ साफ यहाँ पे बताया क्योंकि अगर Future Retail लिमिटेड की अगर डील हो जाती है RILIANCE के साथ तो वह असली में फिर एग्जिस्ट करना ही बंद कर देगी। और हमने जिस तरीके से पैसा लगाया था उसमें Future Retail लिमिटेड का एक बहुत बड़ा पॉइंट था, और अगर वही इन्वेस्टमेंट नहीं रहता है तो हमारे 1431 करोड़ का क्या हुआ, वो पूरी तरह से डिसॉल्व हो चुके हैं, जिसका हमारे हाथ में उसका कोई कंक्लूजन ही, कंक्लूसिव एविडेंस ही नहीं बचा, क्योंकि ultimately Future Coupons Private Limited ने without asking restricted person which is an Amazon, which is Amazon, तो उनसे बिना पूछे ही वो पूरी डील कर दी और उसमें Amazon ने का जो पूरा पैसा लगा हुआ था वो गायब हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है। तो इस तरीके की कुछ स्टेटमेंट्स आज रखे गए। इसके अलावा under the S I A C rules you have lodged an objection with respect to jurisdiction. S I A C court said no, you have to continue, they raised it before the emergency arbitrator. तो यहाँ पर साफ साफ बताया कि S I A C rules के हिसाब से आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं with respect to jurisdiction, jurisdiction के लिए आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, but S I A C court had no said no, you have to continue, they raised it before the emergency arbitrator के सामने उसे पेश किया गया। Now they have raised the plea of jurisdiction before the arbitral tribunal. अब उन्होंने फिर बाद में आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल का जो पॉइंट हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल से रिलेटेड, वो पॉइंट मुद्दा लेके आए कि आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल नहीं है, इमरजेंसी आर्बिट्रेटर अलग है, आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल अलग है, और इंडिया में केवल आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल का ही लॉ फॉलो किया जाता है। इमरजेंसी अवार्ड को आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल नहीं माना जाना चाहिए और नलिटी पर आ गए थे। तो सुब्रमण्यम ने यहाँ साफ किया कि जो और इमरजेंसी अवार्ड है वो भी एस आई ए सी का जो इमरजेंसी अवार्ड है वो भी आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल के समान ही है, और उसका भी जो एफ आर एल का जो पार्टिसिपेशन है वो यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, और साथ ही साथ जब तक वहाँ का ऑर्डर नहीं आ जाता है तब तक आप कंक्लूजन नहीं ला सकते, क्योंकि ये सेम टू सेम इंडिया में जिस तरीके से आर्बिट्रेटर होता है उसी तरीके से काम करता है। और केयरफुल साथ ही साथ बताया कि इमरजेंसी अवार्ड भी यहाँ पर साथ ही काम करता है हमारे आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल जैसे। तो उन्होंने साफ साफ यहाँ पर रेफरेंस देते हुए बताया इंडिया के लॉज का जो कि आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल और इमरजेंसी आर्बिट्रेशन से रिलेटेड थे।
अब इसके बाद आ जाता है सिंगल जज से रिलेटेड कुछ क्वेरीज आती है। उसके बाद ये कुछ ज़्यादा यहाँ पर कुछ खास नहीं था। उसके बाद था Amazon preferred a limited appeal. This appeal is on the point that if there is an arbitration clause and parties are before the tribunal the matter should be refer to the tribunal. तो उन्होंने बताया कि अगर हमने उसमें हमारी जो एग्रीमेंट बना था उसमें ट्राइब्यूनल अगर हमने लिखा है, आर्बिट्रेशन क्लोज लिखा है और आर्बिट्रेशन ट्राइब्यूनल का रेफरेंस दिया है, तो हमारा जो पूरा जो मैटर है वो ट्राइब्यूनल में जाना चाहिए, ना कि इधर उधर जाना चाहिए। और सुब्रमण्यम ने साफ ही साफ रेफरेंस देते हुए बताया कि एनसीएलटी में ऑलरेडी इन्होंने फाइल कर दिया है और अगर एनसीएलटी में अप्रूवल मिल जाता है और अगर आपने यहाँ पर कोई ऑर्डर नहीं देते हो, कोई इंटरिम ऑर्डर या प्रोटेक्शन ऑफ Amazon नहीं करते हो, तो इसके बाद ये हो जाएगा कि Future Retail लिमिटेड कंपनी हट जाएगी और क्योंकि वो, वो एक रिस्ट्रक्चर्ड कंपनी बनकर RELIANCE के साथ उनकी पूरी डील हो चुकी है, तो अगर यहाँ पर कोई ऑर्डर नहीं दिया जाता है जल्दी से जल्दी तो वो डील ऑलरेडी हो चुकी होगी और फिर हमारे हमने जिसमें इनडायरेक्टली इन्वेस्टमेंट किया था वही चीज़ गायब हो जाएगी, हमारे पैसे भी गायब हो जाएंगे और Amazon का पता भी नहीं चलेगा। Future Retail Limited failed to appreciate that the validity of emergency award order is intact. The order is still in existence and the court can not go behind the emergency award order in the collateral attack. तो उन्होंने साफ साफ कहा कि इमरजेंसी अवार्ड अभी भी वैलिड है और साथ ही साथ आर्बिट्रेशन एक्ट में भी जिस तरीके से रेफरेंस दिया गया है उस तरीके से माना जाता है कि इमरजेंसी अवार्ड के द्वारा जो ऑर्डर आएगा वो भी इंडिया में उसी तरीके से लागू होगा जिस तरीके से दूसरे आर्बिट्रेशन के लॉज लागू होते हैं। और उन्होंने यहाँ पे साफ साफ रूल ऐसे ही ऐसी रूल सेवन का भी रेफरेंस दिया और बताया कि उनके पास इतनी सेम पावर होती है जो इंडिया के एक आर्बिट्रेटर के पास होती है। This is India seated arbitration and it is an interim order passed in Delhi, it is really part one. और उन्होंने साफ साफ यहाँ पर रेफरेंसिंग देते हुए सेक्शंस का बताया कि किस तरीके से ऐसे ही एसी का जो ऑर्डर है वो इंडिया की आर्बिट्रेशन एक्ट को फॉलो करता है। और फिर यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स आते हैं जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे। इसके बाद हम आ जाते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बात में कि Subramaniam reads the award finding with the respect to undeniable indivisibility of Future Retail Limited and other parties. Subramaniam continues to read the award. Subramaniam states that the two agreement, two shareholder agreement was signed by the parties to comply with Indian laws and now the same people day that it is illegal. तो उन्होंने जिस तरीके से एग्रीमेंट शेयर होल्डर एग्रीमेंट्स बनाए गए थे Future Coupons Private Limited, Future Retail Limited के बीच में, तो अगर ये बोलते हैं कि ये एक अनडिनाइबल इंडिविजुअल इंडिविजिबिलिटी की अगर बात करते हैं तो वो जो एग्रीमेंट जिस तरीके से फ्रेम किए गए थे कि Future Retail लिमिटेड में इनडायरेक्टली इन्वेस्टमेंट करवाया गया था हमारे द्वारा, Amazon के द्वारा, तो वो भी इलीगल हो जाते हैं। अगर आप कहते हैं कि आज ये इलीगल है तो पहले भी उस दिन भी ये इलीगल ही थे। और साथ ही साथ में third the third agreement has the answer to protect the Future Limited assets by the share subscription agreement कि हमारे बिना पूछे यहाँ पर एक भी एसेट्स को सेल नहीं किया जा सकता।
और उन्होंने साफ साफ बताया कि Future Retail लिमिटेड भी एक पार्टी है इमरजेंसी आर्बिट्रेटर में, क्योंकि हमारा जो इन्वेस्टमेंट था वो इनडायरेक्टली Future Retail लिमिटेड में था, जो कि शेयर होल्डर एग्रीमेंट के थ्रू अगर हम देखें तो इन जो फ्यूचर कूपन्स और फ्यूचर Amazon और फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड और फ्यूचर कूपन्स प्राइवेट लिमिटेड और Future Retail लिमिटेड के बीच में जो जो दो शेयर होल्डर एग्रीमेंट बनाए गए हैं उसके तहत Future Retail लिमिटेड भी एक पार्टी बन जाती है इमरजेंसी आर्बिट्रेटर में। तो Future Retail लिमिटेड का जो एनसीएलटी में अगर अप्रूवल हो जाता है तो वो एक पार्टी नहीं रहेगी उसके बाद, तो इसलिए उन्होंने कहा कि हमारे को इसलिए स्टे लाना यहाँ पर ज़रूरी हो जाता है। और उन्होंने बताया कि Future Retail Limited can't be allowed to re agitate the same challenges, और साफ साफ करते हुए बताया कि हमारे को protective right are not controlling rights, हमने जो हमने प्रोटेक्टिव राइट्स की डिमांड की ना कि कंट्रोलिंग राइट्स की। और साथ ही साथ बताया कि I have set out all the conclusions of emergency arbitration की भी उन्होंने सारी चीज़ें बताई और साथ ही साथ उन्होंने पूरी चीज़ों को क्लियर करते हुए बताया। Why is interim, तो इस तरीके से कुछ आज डिस्कशन हुआ और उसके बाद हियरिंग रिज्यूम हो गई। और साथ ही साथ कोर्ट ने जो कुछ पॉइंट्स ऑब्जर्व किए और ऑर्डर रिजर्व करते हुए बताया कि I request you to not interrupt. और दिल्ली हाई कोर्ट ने जो आज के कंक्लूजन थे उस पर आते हैं सबसे एंड में। Delhi High Court reserve order against the Amazon plea to stop Future Retail Limited from relying on the approvals given by the statutory authority. जो इंडिया में स्टेचुटरी अथॉरिटी Sebi सीसीआई ने जो अप्रूवल दिया है उनको यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट ने उसके अगेंस्ट जो Amazon ने यहाँ पे प्लिया फाइल की थी उसके खिलाफ जो ऑर्डर है उसे रिजर्व कर दिया है। दूसरी बात उन्होंने बताया कि court record the submission and the case background. Delhi High Court forms a prima facie view that the emergency award is an enforceable award under the section 17 India के आर्बिट्रेशन एक्ट के तहत वो भी अवार्ड यहाँ पर इन्फोर्सेबल माना जाएगा और इंडिया के आर्बिट्रेशन कोर्ट में उसकी भी सेम गरिमा होगी जो एक इंडिया के आर्बिट्रेशन में होती है। दिल्ली हाई कोर्ट ने यहाँ पे Future Retail लिमिटेड और अदर रिस्पोंडेंट को कहा कि आप एक स्टेटस क्यूओ मेंटेन करें, मतलब कि आपका जो पहले जो स्टेटस था वही सेम स्टेटस मेंटेन रहेगा जब तक कि मेंटेन, और वो कब तक बोला है कि till the date when a detailed interim order is pronounced by the court, जब तक कोर्ट का एक ऑर्डर नहीं आ जाता तब तक आपको एनसीएलटी का अप्रूवल नहीं मिलेगा। इसका जो स्टेटस क्वो का मतलब है कि आपका जो स्टेटस पहले था वो सेम टू सेम बना रहेगा, मतलब आपको कोई भी अप्रूवल मिल, मिलना नहीं मिल सकता। इसके अलावा बताया कि emergency arbitration rightly proceeded against Future Retail Limited and emergency award is not a nullity. जिस तरीके से कल हरीश साल्वे ने इसका जो जवाब दिया था RILIANCE की तरफ से कि emergency arbitrator is a nullity, तो उसको यहाँ पे क्लियर करते हुए बताया कि वो एक नलिटी नहीं है और उसे एक इन्फोर्सेबल अवार्ड माना जाएगा अंडर सेक्शन 17(2 एंड वो भी अपीलेबल होगा and the court give prima facie view on it. तो ये प्राइमा फेसी व्यू उन्होंने दिया। In the meantime all authorities shall maintain, और उन्होंने साफ ही साफ बताते हुए कहा कि जो सारी अथॉरिटीज़ है Sebi, सीसीआई, एनसीएलटी, उनको भी स्टेटस को मेंटेन करना पड़ेगा कि जो चीज़ें है अभी उसको वहीं स्टिल कर दिया जाए और जब तक कि दिल्ली हाई कोर्ट का ऑर्डर नहीं आ जाता है। और Delhi high court direct Future Retail Limited to status state all the steps and action taken by it after the date of emergency award, जो 25 अक्टूबर 2020 को जो अवार्ड आया था in connection with the deal of the Reliance, तो जो सिंगापुर का जो, जो ऑर्डर आया था, जो भी अवार्ड आया इमरजेंसी अवार्ड, वो अवार्ड को यहाँ पर अभी उसके बाद जितने भी स्टेप्स लिए हैं Future Retail लिमिटेड ने, उसे दिल्ली हाई कोर्ट में कल पब्लिक कल बताना है। और साथ ही साथ उन्होंने बताया कि जो भी RELIANCE की जो डील हुई है उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें इन्होंने आगे की है वो भी आपको सारी दिल्ली हाई कोर्ट में बतानी है। और इसके अलावा जो भी स्टेटस को जो भी चेंजेस किए गए हैं वो भी सारे अभी उसको होल्ड पे रख दिया है। तो इस तरीके से ये सामने आता है कि अभी फ़िलहाल हर चीज़ को होल्ड पे कर दिया है और दिल्ली हाई कोर्ट का डिसीजन अभी यहाँ पर सब कुछ तरीके से पेंडिंग है। और उनका मानना है कि कहीं ना कहीं जो इमरजेंसी अवार्ड है वो भी एक आर्बिट्रल अवार्ड है और उसका भी सेम स्टेटस क्वो है और उसकी भी मेंटेनेबिलिटी सेम है, तो इंडिया में उससे भी एप्लीकेबल माना जाए। ये एक प्राइमा फेसी बात कही है, मतलब कि अभी ये कंक्लूसिव एविडेंस नहीं बोल सकते, बट स्टिल यहाँ लगता है कि कहीं ना कहीं ये फेवर में जाता हुआ दिख रहा है Amazon के, बट इससे कंक्लूसिव एविडेंस नहीं आता है। जब भी इससे रिलेटेड आगे की जो भी कोई न्यूज़ होगी या जब भी कोई इससे रिलेटेड आगे क्वेरी आती है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में डाल दें। और साथ ही साथ जब भी नया यहाँ पर जब भी इसकी हियरिंग होगी, नेक्स्ट हियरिंग, वो हम आपके सामने सबसे पहले लेकर आने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें ताकि हमारे को रीच थोड़ी ज़्यादा बढ़ सके। और thank you so much for listening, thank you so much.